दोस्तों, आज हम बात करेंगे amlapittantak yog के बारे में। देखिए इसके क्या फायदे हैं, कैसे आपको लेना है, इसके इंग्रेडिएंट्स, साइड इफेक्ट, सारी जानकारी आज की इस वीडियो में दूंगा, तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। दोस्तों देखिए, ये जो amlapittantak yog है ये acidity, hyper acidity की समस्या में जो है काफी फायदेमंद है। देखिए, अगर आपको hyper acidity है, काफी acidity की शिकायत होती है, देखिए खाली पेट रहने पर या कुछ भी खा लेने के बाद में पेट में बहुत ज्यादा जलन, कुछ ऐसा अनुभव होने लगता है, या फिर पेट में gas बनती है, तो उस कंडीशन में ये जो amlapittantak yog है ये काफी फायदेमंद होता है। आप इसका इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा देखिए, आपको डकार आती है, खट्टी डकारें आती है, पेट में हल्का दर्द सा बने रहता है, या सीने में जलन या indigestion, अपच की समस्या रहती है, खाने की इच्छा सी नहीं करती, तो उसमें भी जो है फायदा करता है amlapittantak yog. अब देखिए, ऐसा भी होता है, कई लोगों को मैं देखा गया है कि कुछ खाते ही उनको जो है उल्टी आ जाती है, या फिर नोजिया टाइप लगने लगता है, या उल्टी जैसा लगने लगता है, तो उसमें भी जो है फायदा करता है। इसके अलावा देखिए, ये जो है एनीमिया से भी बचाती है, हीमोग्लोबिन कम है, खून की कमी है आपको, तो उसमें भी ये फायदा करता है। दोस्तों यानी ओवरऑल बात करूं amlapittantak yog की, तो ये मेनली जो है hyper acidity की समस्या में, या gas की शिकायत है, या पेट से संबंधित कोई समस्या है, तो उसमें जो है काफी बढ़िया काम करता है amlapittantak yog. दोस्तों इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है ये बताने से पहले सबसे पहले जल्दी से मैं आपको ये बता दूं कि ये जो amlapittantak yog है इसके अंदर अभ्रक भस्म, ताम्र भस्म, मंडूर भस्म, आंवला आदि इस प्रकार से इसमें इंग्रेडिएंट्स है वो मिलाए गए हैं। और देखिए, ये आपको जो भी लोकल आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से आप इसे खरीद सकते हो, या फिर मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन खरीदने की लिंक दे दूंगा, जिसके जरिए आप इसे घर बैठे-बैठे भी मंगा सकते हैं। अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है, तो देखिए, इसकी आप एक से दो टैबलेट दिन में दो बार खाना खाने के बाद नॉर्मल पानी के साथ या गुनगुने पानी के साथ है वो ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है। अगर आपको प्रॉब्लम है वो ज़्यादा नहीं है तो इसकी आप एक एक टैबलेट सुबह शाम कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग ही डोज डिसाइड होते हैं। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की, तो बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि देखिए डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसे ना लें बिना डॉक्टर से सलाह करे बिना।
दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, लास्ट में इतना मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि अगर आप ये amlapittantak yog लेते हो तो आपको अपने खाने पर भी विशेष ध्यान देना है। देखिए, आपको जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना, मैदे से बनी हुई चीज़ें, अल्कोहल, इन सब चीज़ों का सेवन है वो नहीं करना है। ये आपके हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। देखिए, हेल्दी फूड लीजिए, हेल्दी लाइफस्टाइल रखिए और टाइम पे खाइए, टाइम पे सोइए, दिन भर सही मात्रा में पानी जरूर पीजिए, एक्सरसाइज जरूर करिए, जिससे आपका शरीर जो है वो काफी स्वस्थ बने रहेगा और आप इस amlapittantak yog के और भी भरपूर फायदे हैं वो ले पाएंगे। तो दोस्तों ये थी amlapittantak yog के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए, अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो amlapittantak yog को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.